स्वागत है आपको हमारी चनल निचरल टिप्स हिंदी में दुलहन के लिए कंगन सिट का चुनाओ करते टाइम कई बातों का थ्याम लखना चाहिए जिससे आप शादी के जोड़े और पसंद के हिसाब से चुन सकें सबसे पहले दुलहन को लहगया सारी या काउन के रंग के डिजाइन के हिसाब से कंगन सिट का चुनाओ करी जिस तरह से कपड़े में कड़ाई सुनहरे चांदी या और किसी धादु की कड़ाई है उसी के हिसाब से कंगन सिट ले कंगन सेट का डिजाइन पारंपरी किया मोडर्न हो सकता है ये बात दुलन के थेम पर निर्भर करता है भारती शादी के लिए कुंदन जड़ाओ या पोलकी वर्क वाले कंगन अच्छे लगते हैं जबकि मोडर्न सेटिंग में टाइम और डिजाइन भी अच्छे होते हैं सोने चांदी पलेटिनम या आर्टिफिशिल जोलरी में से अपनी बजट और है पसंद के हिसाब से चूज कर सकते हैं अगर बजट कम है तो हाई क्वालिटी वाली आर्टिफिशिल जोलरी भी एक अच्छी पसंद हो सकती है डिजाइन और फिटिंग का भी ध्यान रखें कंगन का साइज दुलहन की कलाई में अच्छी तरह से फिट हो बहुत धेले या बहुत तंग कंगन पहनने में अब असुबीदा जनक हो सकते हैं मौजूदा फैशन ट्रेंड पर ध्यान दे इस वक्त कौन सा कंगन से जादा पसंद किया जा रहा है अगर दुलहन को एक यूनिक लुक चाहिए तो कंगन चूड़ी का सेट तयार करें जिसमें भारी और हलके कंगन सेट में लगे हो जैसे लाल या हरे रंग के या हरे रंग के या खाश डिजाइन वाले कड़े इस बात का ध्यान रखें सहुलियत के हिसाब से ही कंगन चूड़ी सेट का ध्यान रखें कंगनों का वज़न जादा भारी ना हो जो दुलन को पहनने के हिसाब से आराम दायक हो हलके और आराम दायक हो शादी के बाद लंबे समय तक पहना जा सके जो खूबसूरती और निखार बनाई रखे हमारे चनल नेचुरल टिप से हिंदी को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेर करें और बिल आइकन को टच करें वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेका थैंक्स पूर वाचिंगे